यही धर्म है मोक्ष पतगामी, मद्यम मार्ग सरल, पांच अनुशीलन है इसके, मानो पालन कर, सतकर्मों की पूजी बना ले, प्रेम भाव अविरल, कर्मों को अपना धर्म समझ ले, करना किसी से न चल, ऐसे ही महान विचारधारा से जुड़ जाएं, चैनल नंबर 466, यूस पुद्धापर लोगंडे का जन्म, वर्ष 1848 में ठाने जिले में हुआ, उनका परिवार बहुत ही करीब था, वो फूलमाली समाद से थे, माता पिता मूलरूप से पूने जिले के कावेर सर और खेड तहसिल के रहने वाले थे, कावेर सर गाव में रोची रोटी ठीक नहीं चलती थी, भू अबजियां और फल फूल बेच कर अपनी जीवी का चलाने लगे, इसके बाद वे वही बस गए, माली समाज में जन्म लेने वाले जोतिबा फुले के क्रांतिकारी विजारों और उनके द्वारा शुरू किये गए सत्य शोधक समाज आंदुलन के महानकारियों से वे पहले ह वाकिफ थे, नारायन मेखाजी लोखंडे माली के नव शिक्षित यूगकों में से एक थे, जोतिबा फुले भी नारायन मेखाजी लोखंडे के कामों से अभिबूर थे, वे अन्नी कारिकरताओं में से अलग थे, यहां तक ही उनके सबसे करीबी भरोसेमन सेहकर में भी दे नारेण मेघाजी लोखंडे धीरे धीरे जोतिबा फुले के सत्य शुधक आंदुलन में सक्रिय हो गए मुंबई कपडा उद्योग 1870 और 1880 के पीच 3GC बड़ा पश्टी में महराष्ट और कोकन शीत्र में बड़ी संख्या में युवा श्रमिक अपने परिवार को गाउं में छोड़कर नौकरी की तलाश में मुंबई आने लगे श्रमिक भहुदायत उपलब्द होने के कारण कपडा मेल मालिक बड़े पैमाने पर महनतकश वर्ग का सोशन करते थे इसी तरह अधिकांश श्रमिक वर्ग काउं में अपने परिवार को रखते थे और अन्यातिक गतिवीधियों का सहारा लेते थे और अपनी प्राकृतिक शारेरिख भूग को संतुष्ट करने के लिए शराप पीते थे कपडा मालिकों द्वारा श्रमिक वर्ग के शोशन सामाजे करीती रिवांचों और अंधविश्वास आधी के कारण शूद्रती शूद्र का शमिक समाज दिन बदिन शक्ति हीन होता गया एक और अंग्रेश सरकार के शासन में ज्यान और प्रकृति ही हो रही थी शूद्रती शूद्र बहुजन समाज पिछरता जा रहा था इसलिए नारायन मेघाजी लोखंडे ने कारिकरताओं को समाचार और सदाचार का पाट पड़ा कर उनका बौधिक विकास किया कई समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में व्यापक और प्रभावी लेखन के माध्यम से जन जागरुता पैदा करने के लिए बहुत प्रयास किये गए सन 1886 इसवी में उन्होंने पंच दरपंड नाम की एक पुस्तिका प्रकाशित की दीन बंधु नाम का पहला मुखपत्र कृष्णची पांडुरंची फोसले इनके समपादन में एक जनवरी 1877 को पूरे से प्रकाशित किया जिससे सनातनी वर्ग में खलबली मच गई थी इन सभी परिस्तितियों को मात कर उहोंने दीन बंधु मुखपत्र बड़ी हिम्मत से चलाया। पत्र ने इसका राई का पहाड कर दिया। 15 मार्च 1881 को गवर्नर जनरल की विधान परिशद ने फैक्टरी बिल पारित किया। हलांकि कपड़ा मिल मालिकों की विरोध के बावजूत अधिनियम अस्तिक्प में आया। लेकिन इसके प्रावधान बहुत हलके और सीमित थे। ये अधिनियम उन सभी प्रकार के कारखानों पर लागू होना था जो एक वरश में कम सी कम चार मेहने काम करते हैं। और सौ से अधिक श्रमिकों को रूजगार देते हैं। अधिनियम में केवल बाल श्रमिकों के प्रावधान किये गए हैं। इसके अनुसार साथ साल से कम उम्र के बच्चों को काम पर नहीं लगाना जाए। साथ से बारा साल के बच्चों को बच्चा ही माना जाए ऐसे बच्चों को एक दिन में नौ घंटे से ज्यादा काम नहीं करने देना चाहिए उसे एक घंटे का आराम देना चाहिए साथ ही हर महने चार दिन का सापताहिक अवकाश दिया जाए इस तरह के प्रावधान करके सरक बच्चों का आयू प्रमान पत्र प्राप्त करने के लिए एक डॉक्टर नियुक्त किया जाएगा और ये देखने के लिए एक निरिक्षक नियुक्त किया जाएगा कि नियमों का पालन हो रहा है या नहीं। कारखाना मालिकों को नारायन मेघाजी लोखंडे की प्रमुकता से ग्यापन स्वापा गया ये सिलसिला चलता रहा नाराण मेगाजी लोखंडे इनके नेत्रित्व में सन 1887 में रत्नागिरी जिले में किसानों के लिए उनके दुख निवारण के लिए एक संघटन स्थापित किया इस संघटन के माध्यम से उन्होंने किसानों के लिए कारे करना शुरू किया इसलिए उन्हें किसान संघटन का पिता महा कहा जाता है इनके और इनके सहकारियों के माध्यम से जोतिबा फुले इन्हें 11 मैं 1888 को महत्मा ये उपाधी प्रदान की गई नारायन मेघाजी लोखंडे इनके कारियों की चर्चा हर तरफ होने लगी थी उनके कारियों से प्रभावित होकर मिल मजदूरों के संघटना उत्वारा 10 जून 1890 को एक जाहिर सभा का आयोजिन किया गया और मजदूरों को प्रत एक रविवार को छुट्टी मिले ऐसा प्रस् चुट्टी देने की मनजूरी दे दी पर ये सापताहिक चुट्टियों का सलसिला आज तक जारी है नारायन मेघाजी लोखंडे इनके इस महत्वपूर्ण कारियों को देखकर ब्रिटीश सरकार ने उन्हें 1890 में जस्टिस ओफ पीस की उपाधी प्रधान की राश्ट्रे ए प्लेक महामारी ने पैर पसार लिये थे इस महामारी में आम जन मानस के साथ मिल मजदूरों और देहाडी मजदूरों का काफी नुक्सान हुआ हर तरफ हाहाकार मचा हुआ था इन गरीब जनता को उपचार देने हें तू नारायन मेघाजी लोखंडे और उनकी नस्दी की सहकारियों ने मराथा हॉस्पिटल की स्थापना की और हजारों मिल मजदूरों की प्राण बचाए गए इस कारिय में उन्होंने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया इसी दर्मियान उन्हें प्लेग ने खेड लिया वे काफी कमजोर हो गये थे जिस कारण उनकी रोग प्रतिकारक्षमता कम हो गई और उनका 9 फरवरी 1897 को ठाने में निधन हो गया ऐसे इस कामगारों की सच्चे हितैशी चहीते दबे कुछले लोगों के मसीहा सभी के रविवार चुट्टी के जनक कामगार नेता नारायन मेगाजी लोखन्डे इने शत्य शहनमन झाल